जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Him Rakshak YouTube channel पर। आज हम डिस्कस करेंगे क्लास नंबर एट्थ की, इतिहास की चल रही है आठवीं क्लास। ये Video आपकी hp police के लिए, फॉरेस्ट गार्ड के लिए, पटवारी के लिए, जेल वार्डर के लिए, जिस एग्जाम में आपका जीके आता है उन सभी एग्जामों के लिए Video काफी इंपॉर्टेंट है। Video को एंड तक जरूर देखिएगा। हम कंप्लीट कर रहे हैं लूसेंट की बुक। लूसेंट में काफी अच्छे अच्छे फैक्ट होते हैं बट एक्स्ट्रा होते हैं। हम आपको बिल्कुल वही फैक्ट बताएंगे जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आज हम डिस्कस करेंगे ब्राह्मण साम्राज्य के बारे में। ठीक है, ब्राह्मण साम्राज्य की बात करें तो बात आती है शुंग वंश की, बात आती है शुंग वंश की। शुंग वंश का संस्थापक का याद रखें आप नाम पुष्यमित्र शुंग, पुष्यमित्र शुंग। ठीक है, इनकी राजधानी पूछ ली जाए शुंग की तो विदिशा, विदिशा। ठीक है, इसके साथ आपको याद रखना है इंडो यूनानी शासक था एक मिनाडर, इसने शुंग वंश, शुंग वंश के संस्थापक ने पुष्यमित्र शुंग ने इसे हराया था, ये भी आपने याद रखना है। और जो शुंग था, पुष्यमित्र शुंग था, इसने दो बार अश्वमेध, अश्वमेध यज्ञ किया था। अब बात आती है ये यज्ञ क्या होता है, पता है आपको अश्वमेध यज्ञ क्या होता है? देखिए अश्वमेध यज्ञ जो है वो एक ऐसा यज्ञ होता है, इसमें हवन किया जाता है। यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल ये है हवन, ठीक है, हवन कुंड, यहाँ पर राजा बैठेगा, यहाँ पर इसके सेनापति बैठेंगे या कुछ भी होगा, ठीक है, पर और यहाँ पर एक घोड़ा होगा, ठीक है, घोड़ा होगा। और घोड़े का क्या काम है, घोड़े का काम क्या है कि घोड़ा यहाँ पर राजा द्वारा छोड़ा जाएगा कि तू जहां मर्जी जा, घोड़ा जहां जहां जाएगा वहां वहां राजा का अधिकार माना जाता था। कि घोड़ा फॉर एग्जांपल कोई भी घोड़ा है कि वो वहां जाएगा वहां राजा का राज माना जाएगा। समझ रहे हो आप, जहां जहां घोड़ा जाएगा वहां वहां घोड़े, घोड़े के साथ साथ राजा का अधिकार माना जाएगा। और इसके साथ साथ अगर इस घोड़े को किसी ने रोक लिया, बीच में, बीच में किसी महान राजा ने रोक लिया इस घोड़े को, और वही महान राजा राजा से पुष्यमित्र शुंग से युद्ध करेगा, इसका मतलब होता है अश्वमेध यज्ञ। ठीक है, मेरे घोड़े को रोकना बिल्कुल नहीं है, ये जहां जहां जाएगा मेरा अधिकार माना जाएगा, और यदि किसी ने रोका तो उस घोड़े को रोकने का एग्जाम जो है उसे भुगतना पड़ेगा मेरे साथ युद्ध करके। ये होता है अश्वमेध यज्ञ।
आई बात समझ में? ठीक है, अब बात आती है संस्थापक, तो पता चल गया आपको शुंग वंश का संस्थापक था पुष्यमित्र शुंग। अंतिम राजा देवभूति। इसके बाद किसका स्थापना होता है? तो याद रखें कण्व वंश। कण्व वंश कौन था? राजा कौन था? राजा था आपका वासुमित्र। ठीक है, वासुमित्र इसका राजा था, सॉरी वासुदेव इसका राजा था। और अंतिम सुशर्मा, अंतिम सुशर्मा। ठीक है, अगर हमने गुज्जरों का इतिहास पढ़ना है कि गुज्जरों का इतिहास क्या था, तो गुज्जरों के संबंधित कभी एग्जाम में आपको पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि गुज्जर वंश से संबंधित साम्राज्य कौन-कौन से थे, तो आप याद रखिएगा वहां पर पहला साम्राज्य था आपका कुषाण वंश। ठीक है, कुषाण वंश हो गया या फिर कुषाण साम्राज्य हो गया, फिर हूण साम्राज्य, फिर गुज्जर और प्रतिहार साम्राज्य। जो कुषाण वंश था इससे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिर हूण से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हूण से संबंध रखिए, याद रखिए कि हूण से महीर हूण, महीर गुल हूण, यही एक प्रतापी राजा था हूण वंश का। इसी से क्वेश्चन आता है कि हूण वंश में सबसे प्रतापी राजा का नाम बताइए, तो आपको लिखना है महीर गुल हूण। उसी प्रकार से यदि कुषाण का पूछा जाए तो कनिष्क, कुषाण का पूछा जाए तो कनिष्क सबसे प्रतापी राजा था। ठीक है, समझ रहे हो। यदि शकों का पूछ लिया जाए, शकों का सबसे प्रतापी राजा तो रुद्रदामन प्रथम इसका प्रतापी राजा था। ठीक है, और क्वेश्चन पूछा जाता है कि सुदर्शन झील का ज्योतिराधार किसने करा, तो वो भी रुद्रदामन ने करा था। ठीक है, समझ रहे। फिर एक वंश था आपका पार्थियाई वंश, तो इसका सबसे प्रसिद्ध राजा गोंडोफर्निसिस। ठीक है, फिर आए आपके कुषाण, इसका सबसे प्रतापी राजा कनिष्क। कनिष्क क्या है? कनिष्क। क्वेश्चन आपको इस प्रकार से भी आ सकते हैं कि कनिष्क जो है वो किस वंश से संबंधित है, तो आपने जवाब देना है कुषाण से संबंधित है। किससे? कुषाण से संबंधित है। यदि आपको पूछ लिया जाए कि संस्थापक कौन है, तो कुजुल कडफिसिस इसका संस्थापक है। और, और भी क्वेश्चन कनिष्क के संबंधित पूछे जाते हैं कि कनिष्क का राजवैद्य कौन था? कनिष्क का राजवैद्य कौन था? कनिष्क का राजवैद्य था चरक। चरक संहिता की रचना चरक ने करी थी, ये भी याद रखना है। ठीक है, और ये वाला पॉइंट छोड़ देना है। नेक्स्ट पूछा जाता है कि बुद्ध चरित्र की लेखक कौन है या रचना किसने करी? तो अश्वघोष ने करी। किसने? अश्वघोष ने करी। भारत का आइंस्टाइन किसे कहा जाता है? तो नागार्जुन को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? नागार्जुन को कहा जाता है। और कुणिश का, कुषाण का लास्ट राजा वासुदेव। क्या? वासुदेव। आई बात समझ में? इतनी सी बात आई समझ में? ये थी Video. उम्मीद करता हूँ आपको आज की Video पसंद आई होगी। यदि आपको आज की Video पसंद आई तो आप इस Video को एक लाइक कर सकते हैं, because ये बिल्कुल फ्री है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, because आपको अगर इन Video में कुछ ना कुछ नया सीखने को मिल रहा है ना, तो Video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, because आपको फ्यूचर में भी ऐसे वीडियोस और मोस्ट इम्पोर्टेंट कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाएगा। इस Video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Video में। तब तक आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।